हेलो एवरीवन, मैं पल्लवी एक बार फिर से आप सारे लोगों का स्वागत करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Aspirants Live में। आज के क्लास में हम देखेंगे जीके के जीएस के कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है या फिर आगे भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से और देखते हैं कि हमारा जो पहला क्वेश्चन है वह क्या कह रहा है। हमारा पहला सवाल है कि गौतम बुद्ध जी किस धर्म से संबंधित थे? गौतम बुद्ध जो थे वह किस धर्म से संबंधित थे? तो किस धर्म से वह संबंधित थे? आपके बौद्ध धर्म से। किससे संबंधित थे? बौद्ध धर्म से। बौद्ध धर्म से संबंधित थे। दूसरा है आपका कि गौतम बुद्ध जी का जन्म कहाँ हुआ था? गौतम बुद्ध जी जो थे उनका जन्म कहाँ हुआ था? तो उनका जन्म आपका हुआ था लुम्बिनी में। कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में उनका जन्म हुआ था। लुम्बिनी में जो है इनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट है कि गौतम बुद्ध जी के पिता का क्या नाम था? गौतम बुद्ध के पिता का क्या नाम था? तो उनके पिता का नाम आपका था शुद्धोधन। क्या नाम था? शुद्धोधन जो है इनके पिता का नाम था, शुद्धोधन। नेक्स्ट है कि गौतम बुद्ध के माता जी का जो नाम था वह क्या था? गौतम बुद्ध की जो माँ थी उनका नाम क्या था? तो उनकी माता का नाम था आपका क्या था? माया देवी। क्या था उनकी माता का नाम? माया देवी। नेक्स्ट है कि गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? गौतम बुद्ध जब छोटे थे तो उनके बचपन में जो उनका नाम था, सबके नाम होता है बचपन में, लोग उनके मम्मी पापा या उनके रिलेटिव्स जो होते हैं उन्हें किसी ना किसी नाम से पुकारते हैं। तो गौतम बुद्ध के बचपन में जो उनका उनके माता पिता उनको जिस नाम से बुलाते थे तो उनके बचपन का नाम क्या था? तो क्या था बच्चों? सिद्धार्थ। क्या था उनके बचपन का नाम? सिद्धार्थ। सिद्धार्थ जो था उनके बचपन का नाम था। गौतम बुद्ध जी के घर त्यागने को बौद्ध धर्म में क्या कहा गया है? गौतम बुद्ध जब घर त्यागे थे तब उनके बौद्ध धर्म में उस चीज को क्या कहा गया? उनके घर त्यागने की जो वो जो जब घर त्याग दिए थे तो उन्हें क्या कहा गया है? तो उन्हें क्या कहा गया है आपका? महाभिनि महाभिनिष्क्रमण। क्या कहा गया है? महाभिनिष्क्रमण जो है उनके घर त्यागने को बौद्ध धर्म में कहा गया है। अगला है आपका कि गौतम बुद्ध को किस नदी के किनारे ज्ञान प्राप्त हुआ था? तो गौतम बुद्ध को जो है निरंजना नदी के किनारे जो है ज्ञान प्राप्त हुआ था। किस नदी के किनारे ज्ञान प्राप्त हुआ था? तो निरंजना नदी के किनारे, निरंजना नदी के किनारे जो है इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट है आपका कि गौतम बुद्ध की ज्ञान प्राप्ति को बौद्ध धर्म में क्या कहा गया है। अब गौतम बुद्ध की जो गौतम बुद्ध जब घर त्याग दिए थे तो उन्हें भी उनके बौद्ध धर्म में कुछ कहा गया था, तो क्या कहा गया था? महा महाभिनिष्क्रमण कहा गया था। तो जब गौतम बुद्ध ने अपनी ज्ञान की प्राप्ति कर ली तो बौद्ध धर्म में उसे क्या कहा गया? तो उसे बौद्ध धर्म में आपका क्या कहा गया था? धर्म चक्र परिवर्तन। क्या कहा गया था? धर्म चक्र परिवर्तन। आगे है कि गौतम बुद्ध से सबसे पहले उपदेश कहाँ दिए थे? गौतम बुद्ध जो है अपना सबसे पहले जो उपदेश दिए थे वह कहाँ पे दिए थे? तो वो जो है अपना पहला उपदेश जो है वह कहाँ दिए थे? तो सारनाथ में। कहाँ दिए थे? सारनाथ में। नेक्स्ट है कि गौतम बुद्ध ने सबसे अधिक उपदेश कहाँ दिया? गौतम बुद्ध जो है उपदेश जो दिए तो पहली बार कहाँ दिए थे आपका? सारनाथ में। तो सबसे अधिक बार जो है उन्होंने अपना उपदेश कहाँ पे दिया था? तो उन्होंने सबसे अधिक बार जो अपना उपदेश है वह कहाँ दिया थे? श्रावस्ती में। कहाँ दिए थे? श्रावस्ती में। नेक्स्ट है कि गौतम बुद्ध के गुरु का क्या नाम था? अब हम जानते हैं कि जैसे भी कोई भी ऐसे महान पुरुष नहीं है जिनका कोई गुरु ना हुआ हो, तो गौतम बुद्ध के गुरु का क्या नाम था? तो गौतम बुद्ध के जो गुरु का नाम था आपका क्या था? अलार कलाम। क्या था? अलार कलाम और उदक राय। नेक्स्ट है कि गौतम बुद्ध की मृत्यु को बौद्ध धर्म में किस नाम से जाना जाता है? अब देखिए इनके घर छोड़ने का, घर त्याग देने के भी गौतम बुद्ध के जो बौद्ध धर्म में था उन्हें भी किसी नाम से जाना जा रहा था। उन्होंने ज्ञान प्राप्ति की उसे भी बौद्ध धर्म में किसी और नाम से जाना जा रहा था। तो जब गौतम बुद्ध की मृत्यु हो गई तो बौद्ध धर्म में जो है इसे किस नाम से जाना जा रहा था? तो इसे जो आपका किस नाम से जाना जा रहा था? तो इसे आपका महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जा रहा था। महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जा रहा था। नेक्स्ट है कि गौतम बुद्ध के त्रिरत्न कौन कौन से हैं? गौतम बुद्ध जो थे उनके त्रिरत्न कौन कौन से हैं? तो गौतम बुद्ध के जो त्रिरत्न थे वह आपके कौन कौन से थे? बुद्ध, धम्म तथा संघ। बौद्ध धर्म में गौतम बुद्ध के भिक्षुक के निवास स्थान को क्या कहा जाता था? अब बौद्ध धर्म में जो है गौतम बुद्ध का एक भिक्षुक स्थान था, उसे जो है बौद्ध ग्रंथ में या फिर बौद्ध धर्म में क्या कहा जाता था? तो क्या कहा जाता था उसे? विहार कहा जाता था। क्या कहा जाता था? विहार।
नेक्स्ट है आपका कि बौद्ध धर्म में पूजा स्थल को क्या कहा जाता था? बौद्ध धर्म में जो है पूजा स्थल जहाँ पे पूजा करते हैं उसे क्या कहा जाता था? तो बौद्ध धर्म में जो है पूजा स्थल को आपको चैत्य कहा जाता था। क्या कहा जाता था? चैत्य कहा जाता था। नेक्स्ट है कि बौद्ध धर्म की पवित्र दिशा कौन सी थी? अब जैसे दिशा में आपका आ गया पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ, तीन दिशाओं में, चारों दिशाओं में क्या था? जब बौद्ध धर्म में एक पवित्र दिशा थी तो वह दिशा कौन सी थी? तो वह दिशा कौन सी थी बच्चों? वह थी आपकी दक्षिण दिशा। कौन थी? दक्षिण दिशा। नेक्स्ट है कि बौद्ध धर्म का प्रचार किस भाषा में किया गया था? बौद्ध धर्म का जो प्रचार है, प्रचार प्रसार वह किस भाषा में किया जाता था? तो वह जो है आपका किस भाषा में किया जाता था? पाली भाषा में किया जाता था। किस भाषा में किया जाता था? पाली भाषा में जो है बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया जाता था। बौद्ध साहित्य के त्रिपिटक कौन कौन से थे? बौद्ध साहित्य के में जो त्रिपिटक थे वह कौन कौन से थे? तो वह थे आपके कौन कौन से? सूत पिटक, पहला आपका क्या हो गया? सूत पिटक। दूसरा आपका हो गया विनय पिटक, और तीसरा आपका क्या हो गया? अभिधम्म पिटक। अभिधम्म पिटक। तो कौन कौन से पिटक हो गए आपके? सूत पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। ये तीनों पिटक जो थे बौद्ध साहित्य के त्रिपिटक थे। अब नेक्स्ट है आपका कि आजीवक संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? आजीवक संप्रदाय जो था इसकी स्थापना किसने की थी? तो इसकी जो स्थापना है आपका बच्चों वह किया था किसने? मक्खली पुत्र गौशाल ने किया था। किसने किया था? मक्खली पुत्र गौशाल ने जो है वह आजीवक संप्रदाय की स्थापना की थी। अगला है आपका कि किस बौद्ध संगति में बौद्ध धर्म को दो भागों में बांटा गया था? ऐसी कौन सी बौद्ध संगति थी जिसमें बौद्ध धर्म को कितने भागों में? दो भागों में बांटा गया था। तो कौन सी थी? चतुर्थ बौद्ध संगति थी। कौन सी थी? चतुर्थ बौद्ध संगति में जो है आपका क्या किया गया था? बौद्ध धर्म को दो भागों में बांटा गया था। अगला है कि महात्मा बुद्ध ने तृष्णा की घटना को क्या कहा था? महात्मा बुद्ध जो थे वह तृष्णा की घटना, तृष्णा में कोई घटना घटा था, उस घटना को महात्मा बुद्ध ने क्या कहा था? तो महात्मा बुद्ध ने उसे कहा था आपका क्या कहा था? निर्वाण कहा था। नेक्स्ट है आपका कि शून्यवाद के प्रवर्तक कौन थे? शून्यवाद के जो प्रवर्तक थे वह कौन थे? तो वह आपके कौन थे? नागार्जुन। कौन थे? नागार्जुन। नागार्जुन जो है वह शून्यवाद के प्रवर्तक थे। विज्ञानवाद के प्रवर्तक कौन थे? अब जैसे शून्यवाद के प्रवर्तक थे कौन? नागार्जुन। तो विज्ञानवाद के भी कोई ना कोई प्रवर्तक रहे होंगे, तो वह प्रवर्तक कौन थे? तो आपके कौन थे? कौन थे? मैत्रेय। नेक्स्ट है कि गौतम बुद्ध ने सबसे पहले तपस्या कहाँ की थी? गौतम बुद्ध जो है पहली बार जो है तपस्या कहाँ पे की थी? अब देखिए भाई, तपस्या इन्होंने की थी उन जगह को भी जो है आपकी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि गौतम बुद्ध जो थे वह अपनी पहली तपस्या कहाँ की थी? तो इन्होंने अपनी पहली तपस्या जो है वह कहाँ पे की थी? उरुवेला में। कहाँ की थी? उरुवेला में। नेक्स्ट है कि तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार करने वाले भिक्षुक का नाम क्या था? तिब्बत में जो है बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार जो हो रहा था, या फिर आप प्रचार कह सकते हैं, तो वहां पे जो भिक्षुक थे उस भिक्षुक का क्या नाम था? तो उस भिक्षुक का आपका नाम था, क्या नाम था? पदसंभव। क्या था? पदसंभव जो है उस भिक्षुक का नाम था। बौद्ध धर्म में शिक्षा का प्रधान केंद्र कहाँ था? बौद्ध धर्म में जो है शिक्षा का एक प्रधान केंद्र था, मुख्य केंद्र हम जिसे कह सकते हैं, वह मुख्य केंद्र कहाँ था? तो वह जो मुख्य केंद्र था आपका कहाँ था? नालंदा तथा विक्रमशिला विश्वविद्यालय। कहाँ था? नालंदा तथा विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो है वो आपकी क्या थी? शिक्षा की, बौद्ध धर्म में शिक्षा का प्रधान केंद्र था, यानी कि मुख्य केंद्र था। नालंदा, नालंदा विश्वविद्यालय तो आप सभी को पता होगा कि जिसे ध्वस्त किसने किया था? बख्तियार खिलजी जो है नालंदा को ध्वस्त किया था। नेक्स्ट है आपका कि प्रथम बौद्ध संगति कब हुई थी? प्रथम जो बौद्ध संगति हुई थी वह कब हुई थी, कहाँ हुई थी? तो प्रथम बौद्ध संगति जो है आपकी वह चार सौ तिरासी ईसा पूर्व हुई थी। कहाँ हुई थी, कब हुई थी? सॉरी, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व जो हुई थी। प्रथम बौद्ध संगति किसके शासनकाल में हुई थी? जब प्रथम बौद्ध संगति हो रही थी तो उस टाइम के शासनकाल यानी उस टाइम के जो राजा थे वह कौन थे? तो उस टाइम के जो आपके राजा थे वह कौन थे? आजात शत्रु। कौन थे? आजात शत्रु। प्रथम बौद्ध संगति की अध्यक्षता किसने की थी? अब देखिए प्रथम बौद्ध संगति हुई कब थी और जब हुई थी तो उस टाइम के राजा कौन थे? अब पूछ रहा है आपसे कि प्रथम बौद्ध संगति की अध्यक्षता किसने की थी? तो प्रथम बौद्ध संगति की जो अध्यक्षता है वह महाकश्यप ने की थी। किसने की थी? महाकश्यप ने की थी। नेक्स्ट है आपका कि प्रथम बौद्ध संगति कहाँ आयोजित हुई थी। अब देखिए, पहले तो आपसे पूछ लिया कि प्रथम बौद्ध संगति हुई कब थी, अब उसके बाद पूछा जब प्रथम बौद्ध संगति हुई थी तो उस टाइम के राजा कौन थे, फिर पूछ लिया कि उसकी अध्यक्षता किसने की थी। अब आपसे पूछ रहा है कि प्रथम बौद्ध संगति की कहाँ आयोजित हुई थी, तो कहाँ आयोजित हुई थी या आपकी राजगृह में, राजगृह में, जिसे राजगीर भी कहते हैं, जिसे राजगीर भी कहते हैं। तो कहाँ आयोजित हुई थी? राजगीर में। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.